Hello guys, welcome to Mystic Hindi Tarot. So आज हम candle wax reading करने वाले हैं और इस रीडिंग में हम ये देखने वाले हैं कि क्या अगले कुछ घंटों में, क्या इन नेक्स्ट फ्यू आवर्स आपके पर्सन आपको कांटेक्ट करेंगे। अगर ब्लॉक किया है तो क्या कुछ अगले घंटों में वो आपको अनब्लॉक करेंगे, क्या उनकी तरफ से कोई कॉल मैसेज आएगी, <clears throat> या अगर वो रिप्लाई नहीं कर रहे हैं तो क्या वो रिप्लाई बैक करेंगे आपको in the next few hours, वो हम देखने वाली है। ठीक है, so let's start with the reading. Let's light the candle. Candle को लाइट कर लेते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे कर लिया है कैंडल लाइट। अब देखते हैं कि क्या अगले कुछ घंटों में आपके पार्टनर आपसे कांटेक्ट में आएंगे <clears throat> या नहीं। सबसे पहले तो ना मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं वो आ, आप फील कर पाओगे कि वो एक कनेक्शन, एक, एक कहते हैं ना टेलीपैथी फॉर्म करने का ट्राई कर रहे हैं। You know, आपको ऐसा फील हो सकता है कि यार शायद ना ये इंसान मुझसे कुछ बोलना चाह रहा है, शायद ये मुझसे कुछ कहना चाह रहा है। ओके, तो एक टेलीपैथी आप दोनों के बीच में एस्टैब्लिश होती हुई दिख रही है in the next few hours, और आपको ये फील हो जाएगा। ओके, आप फिर से कमेंट्स में आके मुझे बताना ये चीज़ आपको फील होती है या नहीं। आपको उनके इमोशंस फील होंगे, आपको ऐसा फील होगा मानो वो कुछ कहना चाहते हैं, ओके, या वो कुछ बताना चाहते हैं, वो मुझसे, मतलब आपको वो साइन मिल जाएंगे पहले ही कि वो आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं, वो आपसे बात करना चाहते हैं। ठीक है, ये सबसे पहली चीज़ है जो मैं देख रही हूँ। दूसरा मैं ये भी देख रही हूँ कि कहीं ना कहीं ना उनको फील होगा कि अब वो टाइम आ चुका है जहाँ पे आपके साथ उनको एक ऐसा रिश्ता बनाना चाहिए या फिर रीएस्टैब्लिश करना चाहिए जिसमें किसी भी तरह के कंडीशंस ना हो। एक अनकंडीशनल बॉन्ड आपके साथ you know उनको बनाना चाहिए फिर से, और वो फील कर पाएंगे। उनके अंदर वो फीलिंग मैं देख रही हूँ कि यार उसके लिए जो मेरी फीलिंग्स है ना वो कुछ अलग है। ठीक है, वो उस चीज़ को नोटिस करेंगे, वो इस उस चीज़ को एक्सेप्ट करते हुए दिख रहे हैं। ठीक है कि नहीं यार मैं उसको मिस कर रहा हूँ, नहीं यार उसके लिए ना कुछ अलग ही फीलिंग है मेरे दिल में, और <clears throat> मुझे ये रिश्ता रखना है, मुझे ये रिश्ता चाहिए, you know, तो ये फील होने वाला है इस पर्सन को।
बहुत ज़्यादा सेक्सुअली भी आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हुए दिख रहे हैं आपके you know towards ये पर्सन, मतलब आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचेंगे in the next few hours. और सेक्सुअली बहुत एक सेक्सुअल टेंशन आपको भी फील होगा क्योंकि आप इनसे बहुत कनेक्टेड फील करोगे। आप दोनों की अगर बात भी नहीं हो रही है ना, आप वो फील कर पाओगे कि यार मुझे ना कुछ अलग फील हो रहा है, मुझे उसकी याद आ रही है out of nowhere, you know मैं बहुत इमोशनल हो रही हूँ, हो रहा हूँ, या मैं सेक्सुअली उसकी तरफ अट्रैक्टेड फील कर रही हूँ या कर रहा हूँ। So you might feel this, I am I am telling you this, मुझे बहुत क्लियरली दिख रहा है यहाँ पे। ये पर्सन उस टाइम को याद करते हुए मुझे दिख रहे हैं जब आप दोनों पहली बार मिले थे, जब आप दोनों ने पहली बार एक दूसरे को टच किया था, फील किया था, या मे बी किस किया था, हग किया था। सो द फर्स्ट टाइम्स, क्योंकि पहली जो पहला जो टाइम होता है ना वो बहुत ही मेमोरेबल बन जाता है। तो वही मेमोरीज में खोए हुए मुझे आपके पर्सन बहुत बहुत इंटेंसली उस फीलिंग को फील करते हुए दिख रहे हैं। <clears throat> मुझे बहुत स्ट्रांगली ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन ना आपसे प्यार तो ये पहले से ही जेन्युइनली ही करते थे, ठीक है, उसमें कोई शक नहीं है। इनकी फीलिंग्स आपके लिए हमेशा से बहुत जेन्युइन रही है, ठीक है। हाँ, वैसे हाँ वैसा उन्होंने प्रेजेंट किया है आपके सामने या नहीं वो अलग बात है, लेकिन इनका जो मतलब इनके जो सोच या इंटेंशंस आपके लिए कभी गलत नहीं थी, okay. But the problem is कि इनके एक्शंस हमेशा डिफरेंट रहे हैं, ओके। मतलब ये जो बोलते हैं और जो करते हैं वो बहुत अलग होता था। आपने भी ये चीज़ नोटिस करी होगी और यही चीज़ ये पर्सन सोचेंगे कि यार you know कि तूने आज जो सिचुएशन है ना आप दोनों के रिश्ते में, अगर आप दोनों दूर हो, सेपरेशन सेपरेशन में हो, बात नहीं हो रही है, तो उनको रियलाइज़ होगा कि ये मेरे वजह से हुआ है। मेरे इंटेंशंस भले गलत नहीं थे, बट सामने वाले के साथ मैंने हमेशा वही किया ना, उसको शो तो मैंने वही किया कि मेरे इंटेंशंस गलत है, तो ये जो भी हालात है वो मेरे वजह से है, तो एक्सेप्ट करते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। <clears throat> देखिए मुझे literally this person, I I can see this person in love, okay. ये प्यार चाहते हैं, they are craving for love now. मुझे ये पर्सन घिरे हुए दिख रहे हैं प्यार में, you know इनको प्यार चाहिए, उनके लाइफ में वो वैक्यूम है, they want someone, you know वो चाहते हैं कि कोई उनसे प्यार करे या वो किसी से प्यार करे। पहले में भी you know उनका उनका दिल नहीं करता था, उनको लगता था नहीं यार मुझे प्यार नहीं चाहिए, I I don't want love, but अब वो चाहते हैं प्यार, ठीक है।
Definitely यहाँ पे जो लोग रीडिंग देख रहे हो, आप में से बहुत सारे लोगों का ब्रेकअप हो चुका है। अभी आप दोनों की करंट स्टेटस अगर देखी जाए ना तो पकड़ सकते हो आपके ब्रेकअप ही हो चुका है, क्योंकि ना तो बात हो रही है, ना तो कोई पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है। सो ब्रेकअप सिचुएशन मुझे यहाँ पे काफ़ी लोगों की दिख रही है। आपके person in the next few hours ना बहुत ज़्यादा ऐसा फील करेंगे कि यार मैं ना स्टक फील कर रही हूँ या स्टक फील कर रहा हूँ, मैं इस सिचुएशन से अपने आप को कैसे निकालूँ, हमारा जो रिश्ता है जिस पे एक you know full stop सा लग गया है, उसको मैं फिर से कैसे रिवाइव करूँ, उसमें जान कैसे भरूँ, उससे एक, उसकी एक नई शुरुआत कैसे कर सकता हूँ। सो ये मुझे आपके पर्सन सोचते हुए बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं कि यार स्टक, you know बंधा हुआ, आपको अगर कोई बांध के कहीं पे छोड़ दे, आप कैसा फील करोगे? आप करना तो चाह रहे हो, उठना चाह रहे हो, कुछ करना चाह रहे हो, लेकिन कर नहीं पा रहे हो। That is what your person is going to feel. मुझे काफ़ी लोगों का in the next few hours reconciliation होते हुए दिख रहा है। I see you guys coming together, एक दूसरे के साथ प्यार से, you know, अ, दिल से एक दूसरे को एक्सेप्ट करते हुए, माफ़ करते हुए, और एक दूसरे की लाइफ में मुझे री एंटर करते हुए आप दोनों दिख रहे हो, ठीक है। <clears throat> देखो प्रॉब्लम ये है ना कि इस पर्सन को पता है कि उन्हें आप चाहिए हो, वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, वो आपको बहुत मिस भी करते हैं, वो बहुत अट्रैक्शन भी फील करते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है ना कि स्टेप क्या लेना चाहिए, पहला कदम कैसा होना चाहिए, क्या बोलना है, क्या करना है, दे डोंट नो दैट। हो सकता है उनके दिमाग में एक सौ आइडियाज़ है कि ओके ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, ये, लेकिन दे नॉट क्लियर कि इसमें से क्या किया जाए। सो, बहुत ज़्यादा मुझे ये पर्सन कंफ्यूज दिख रहे हैं। उनको मतलब वो बोलते हैं ना कि डेस्टिनेशन तो पता है लेकिन मंजिल का पता नहीं है कि कौन सा रोड लेना है उस डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए। <clears throat> मुझे बहुत स्ट्रांगली पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन, अम, ये ना अपने आप को, जब ये आपके साथ नहीं होते हैं ना, ये अपने आप को गलत सलत आदत, ल-, लोग उन मतलब गलत सिचुएशंस में स्टक कर लेते हैं। जैसे you know अलग-अलग गलत आदतें जो होती है लोगों को, मैं नाम नहीं ले सकती, तो मे बी इनको कोई गलत आदत लग गई है या ऐसे लोगों में रहने लगे हैं जिनको गलत आदत होती है, तो देखकर संगत का भी असर हो जाता है। तो आपके पर्सन कहीं ना कहीं ऐसी आदतों में मुझे घिरे हुए दिख रहे हैं, चाहे लड़की हो लड़का हो, ठीक है, I am not talking about the gender here. <clears throat> बहुत स्ट्रेस दिख रहा है ये पर्सन और चिंता करते हुए दिख रहे हैं, बहुत परेशान मुझे दिख रहे हैं in the next few hours. Literally मुझे ऐसा लग रहा है ये पर्सन बोलेंगे कि यार मैं इस सिचुएशन से कैसे निकलूँ, मैं सामने वाले को अपने प्यार का एहसास कैसे दिलाऊँ, मैं उसका दिल कैसे जीतूँ, मैं उसका ट्रस्ट कैसे जीतूँ, मैं ये रिश्ता बेसिकली कैसे ठीक करूँ, ठीक है। आप इस पर्सन का नेक्स्ट फ्यू आवर्स में एक्सपेक्ट कर सकते हैं कॉल। मुझे मैसेज करते हुए ज़्यादातर नहीं दिख रहे हैं, ये कॉल आती हुई इनकी दिख रही है, ठीक है। सो या you can expect a call from this person in the next few hours.
<clears throat> बहुत ज़्यादा एक लॉन्गिंग, you know, एक चाहत आपसे मिलने की, आपको देखने की, आपसे बात करने की, आपके आपके साथ फिर से रिलेशनशिप में आने की, आपके प्रेजेंस में होने की, ओके, वो मुझे बहुत ज़्यादा नेक्स्ट फ्यू आवर्स में दिख रही है। क्योंकि इस पर्सन को आपके साथ बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत हैप्पी फील होता है, बहुत ही कंफर्टेबल फील होता है, बहुत खुश फील होता है। ऐसा लगता है जैसे you know complete सब कुछ पा लिया हो। बहुत एंजॉय करते हैं वो आपकी कंपनी में। <clears throat> मुझे नेक्स्ट फ्यू आवर्स में डेफिनेटली एक ऐसा ड्रास्टिक कह लो या कह लो मेजर चेंज आता हुआ दिख रहा है। जो सिचुएशन अभी आपको दिख रही है ना करंटली आपके रिश्ते की, in the next few hours वो नहीं रहेगी। काफ़ी कुछ बदल जाएगा, काफ़ी इक्वेशंस बदल जाएंगे, काफ़ी मतलब पॉजिटिवली, नेगेटिवली नहीं, पॉजिटिवली ही बदलेंगे। <clears throat> अब इस पर्सन से ये दुख नहीं सहा जाएगा, वो जो दर्द उनको फील हो रहा है, जो बंधा हुआ सा अपने आप को फील कर रहे हैं या बांध के रखा हुआ है या किसी सिचुएशन में बंधे हुए हैं, वो उससे छूटने की अपने तरफ से पूरी कोशिश करते हुए मुझे दिख रहा है कि नहीं यार, मुझे इस सिचुएशन से बाहर निकलना है, अब मुझसे सहा नहीं जा रहा है, अब I can't take this any more. ठीक है, अगर वो बात नहीं कर रहे, रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे, ब्लॉक करके बैठे हैं, तो उनसे अब कंट्रोल नहीं होगा कि नहीं यार अब नहीं मुझसे हो रहा। ये आपको प्रपोज भी कर सकते हैं, अपनी दिल की बात आपके सामने रख सकते हैं, you know कि मैं वो क्या फील करते हैं एग्जैक्टली वो आपके सामने वो शेयर कर सकते हैं। सो या ये आपके लिए बहुत सरप्राइजिंग होगा। मुझे काफ़ी कुछ मिरेक्युलसली होता हुआ दिख रहा है, जैसे जादू मंत्र होता है ना कि एकदम से जादू हो गया और चीज़ें आपके हक में पलट गई, मुझे वैसी चीज़ें होती हुई दिख रही है। Positive changes, good news, you know, अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में अब आ रही है you know इस रिश्ते को लेकर। <clears throat> इस पर्सन ने हंड्रेड एंड टेन परसेंट मैं आपको बोलूँ अपनी फीलिंग्स छुपा के रखी है, सप्रेस करके रखी है, दबा के रखी है, ठीक है। चाहा इस पर्सन ने कि आपको भुला देंगे, आगे बढ़ जाएंगे, पास्ट को भुला देंगे, लेकिन नहीं हो पा रहा है। It is not, it is just not happening. Okay, definitely long distance भी लग रहा है मुझे बहुत सारे लोगों के लिए। मे बी आप दोनों अभी फिजिकली दूर हो एक दूसरे से, बहुत अकेला महसूस करेंगे। In the next few hours ये पर्सन बहुत अपने आप को अकेला महसूस करेंगे, आपको बहुत मिस करेंगे, you know, <clears throat> उनको ऐसा लगेगा कि यार you know मैंने बहुत कुछ खो दिया लाइफ में, I lost a lot of things.
इनको डर भी लगेगा अप्रोच करने से पहले कि अगर मैं अप्रोच कर देता हूँ तो बाद में क्या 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 हो सकता है, you know, क्या मैं सही कर रहा हूँ, क्या मुझे करना चाहिए, you know. तो सारे प्रोज एंड कॉल्स कॉन्स को ये आ, क्या कहते हैं, भाप रहे हैं कि is it right, is it wrong, should I do this, should I do, you know, should I not. तो या लेकिन हाँ, अब अगर ये पर्सन आपके पास आएँगे ना इस दफ़ा, तो एक लॉन्ग टर्म माइंडसेट लेकर आएँगे कि नहीं मुझे हमेशा के लिए रहना है, मुझे शादी करनी है, मुझे लॉन्ग टर्म मतलब कमिटमेंट मिल सकता है बहुत सारे लोगों को in the next few hours. अगर ऐसा होता है कमेंट्स में आके ज़रूर लिखना कि दी कमिटमेंट मिल गया, ठीक है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा, मैं जितना ज़्यादा बोल रही हूँ वो भी कम पड़ रहा है, उतना ज़्यादा आपको मिस करने वाले हैं, बहुत सोचने वाले हैं आपके बारे में। कुछ लोग यहाँ पे डेट्स पे भी जाते हुए दिख रहे हैं, night dates specially, you know, date night जैसे होती है, मिलते हुए भी दिख रहे हैं मुझे कुछ अगले कुछ घंटों में, या फिर नेक्स्ट डे, you know, मुझे कुछ मिलना, डेट पे जाना, एक दूसरे को और जानने समझने की कोशिश करते हुए आप दोनों दिख रहे हो। ये पर्सन अपने दिल की सच्ची सच्ची डीप फीलिंग्स भी आपके सामने एक्सप्रेस करेंगे कि वो क्या फील कर रहे हैं, आज तक उन्होंने जो भी किया वो क्यों किया, उनके दिमाग में क्या चल रहा है। तो आपके सामने सारी असलियत आने वाली है। Be you know ready for that. आपको ना ये पर्सन जब आपके लाइफ में आएँगे ना, उससे पहले कुछ साइंस मिलेंगे। अब ये साइंस सबके लिए बहुत ही पर्सनल होंगे, किसी को कुछ साइन मिलेगी तो किसी को कुछ साइन मिलेगी, किसी को फील हो जाएगा, वो मुझे बहुत स्ट्रांगली होता हुआ दिख रहा है। <clears throat> किसी किसी के लिए पर्सन का आपके लाइफ में आने का तरीका बहुत अलग होगा। अब अलग कैसे होगा वो मैं बता देती हूँ। ये आपको सिड्यूस कर सकते हैं, या तो ये आपको ना इम्प्रेस कर सकते हैं फिजिकली, ये कुछ बातें कर सकते हैं जो आपको इनकी तरफ अट्रैक्ट करे, ठीक है। ये उनका तरीका होगा टू कम टुवर्ड्स यू. या फिर ये शुरुआत ऐसे कर सकते हैं आपको सोशली स्पाई करना, you know, आपको ट्रैक करना कि आप क्या कर रहे हो, you know, अगर सोशल मीडिया पे आपने इनको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज के रखी है तो उसको एक्सेप्ट करना, आपकी स्टोरीज देखना, they will do something like that. शुरुआत तो ऐसी ही होगी क्योंकि अपने आप को ना अब रोक नहीं पाएँगे। आप इनके लिए इतने इररेजिस्टेबल होने वाले हो ना कि अपने आप को रोक ही नहीं पाएँगे, ठीक है। टेम्पटेशन जैसे होता है ना कि कुछ हमारे सामने हमारी प्यारी चीज़ रखी है और वो हमें बस चाहिए अब, you just wanted by hook और बाय क्रुक, वो वाली एनर्जी बहुत स्ट्रांगली फील हो रही है। बहुत ही ज़्यादा निराश दिख रहे हैं अपने डिसीजंस, अपने एक्शंस को लेकर। और अगर ये कोई बात है आप दोनों के बीच में जिस पे ये आपकी बात नहीं मान रहे थे, अपनी ही चला रहे थे कि नहीं मैं ही सही, मेरी मानो, मैं ही बोलूँगा वही होगा, वो उसमें चेंज आता हुआ दिख रहा है। ये बोलेंगे चलो ठीक है, कुछ तुम्हारी सुनूँगा, कुछ तुम मेरी सुन लेना, कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, एक डिसीजन पे आ जाते हैं, एक नतीजे पे पहुँच जाएगा सिचुएशन, ठीक है।
<clears throat> मुझे ना बट एक चीज़ पता है, मैं आपको एक बहुत स्ट्रांगली एक चीज़ बताऊँ, आप इस पर्सन से ना बहुत प्यार करते हो वैसे तो, अम, क्योंकि आपने उतना इन्वेस्ट किया है, आपने इस पर्सन से बहुत उम्मीदें लगाई है, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ हुआ ये हुआ है ना कि, अम, फिर भी ना आप एक ऐसे मुकाम पे पहुँच गए हो ना जहाँ पे अब आप इन, आपकी, आपको इस पर्सन की नीड नहीं है। आप प्यार करते हो, लेकिन पहले जो आपके अंदर एक क्रेविंग थी, एक अटैचमेंट थी, एक जो था इस पर्सन के लिए, वो अब रहा नहीं है। ओके, तो इस पर्सन को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी आपका दिल जीतने के लिए। अब आपको ये रिश्ता थोड़ा सा रिस्की लगता है। ओके, अब आपको लगता है कि मतलब आप बहुत सोचते हुए दिख रहे हो मुझे कि should I take this risk और नॉट. अगर ये पर्सन आपके सामने कुछ ऑफर रखते हैं ना in the next few hours, आप बहुत सोचोगे कि यार नहीं, पहले भी इस पर्सन ने ये सारी चीज़ें करी है, मैंने इस पर ट्रस्ट किया लेकिन इसने मेरा ट्रस्ट तोड़ा है। जो ट्विन फ्लेम्स हैं, मुझे उन लोगों का रीयूनियन होता हुआ दिख रहा है। ओके, लाइक फॉरएवर वाला जो फाइनल रीयूनियन होता है या यूनियन होता है, वो होता हुआ दिख रहा है। ये पर्सन अपनी गलतियाँ मानते हुए भी दिख रहा है मुझे कि ठीक है मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दो, मैंने बहुत, मतलब गलती नहीं, गलतियाँ हुई है मुझसे। किसी किसी के लिए अगर इन्होंने किसी गलत आदत के वजह से या गलत पर्सन के वजह से आपको छोड़ा था या आपसे बात करनी बंद कर दी थी, तो ये अब उस आदत को आपके लिए छोड़ देंगे completely. Like they will be like अब मैं ये सब नहीं करूँगी या करूँगा। एंड मुझे नहीं लगता ये झूठ बोल रहे हैं, they will definitely stick by it. Yes, मुझे डेफिनेटली इस पर्सन का आपकी लाइफ में एक कम बैक होता हुआ दिख रहा है, you know, एक वापस ही आपकी लाइफ में आते हुए दिख रहा है, एक नई शुरुआत होती हुई दिख रही है। आपको ऐसा लग सकता है कि नहीं यार, मैं दूँ या नहीं मौका, मैं ट्रस्ट करूँ या नहीं, क्या ये सब मतलब ये पर्सन जो बोल रहा है वो निभा पाएगा, वो कर पाएगा, you know. <clears throat> आप में से कुछ लोगों को लगने लगा है कि ये रिश्ता कार्मिक है, ये पर्सन मेरे लाइफ में मुझे कुछ सिखाने के लिए आया है या इसका या मेरा कोई कार्मिक कनेक्शन है। आप ना लिटरली अभी इस पर्सन, ये ये इंसान मेरे लाइफ में आया क्यों, इसका जवाब आप ढूंढना चाह रहे हो। आपको समझ ही नहीं आ रहा है कि ये इंसान मेरे लाइफ में आता है, you know, मुझे बहुत परेशान भी करता है, फिर भी मैं इससे क्यों आ, कोई होप्स रखती हूँ या रखता हूँ, क्या है इसके और मेरे बीच में। लेकिन एक बात है कि ये पर्सन आपकी परवाह ज़रूर करते हैं या आपको समझते हैं, प्यार करते हैं, ठीक है। और बट एक टाइम ऐसा था जहाँ पे वो नहीं समझ पा रहे थे चीज़ों को और उन्होंने आपको छोड़ दिया, चले गए वो, ठीक है, या फिर इमोशनली वो क्लोज्ड ऑफ हो गए। अगर वो चले नहीं गए लाइक फिजिकली आपकी लाइफ से, हो सकता है कि दे टर्न्ड कोल्ड, उन्होंने इमोशंस फील करना या आपको कुछ फील होना उस पर्सन से वो बंद हो गया, ठीक है।
क्योंकि तब वो, तब ना इस पर्सन के इंटेंशंस इतने खास नहीं थे। मैं ये नहीं बोलूँगी कि आपका कुछ बुरा करने के लिए आपके लाइफ में आए थे, लेकिन इनको भी पता था कि मतलब एक जो बोलते हैं ना कि उनको पता था कि कहाँ तक रिश्ता जाने वाला है या मुझे कहाँ तक रिश्ता ले जाना है। सो, कुछ प्लान्स थे इस पर्सन के, ठीक है। सो, कैसे लगी ये रीडिंग कमेंट्स में ज़रूर बताएगा। डेफिनेटली मुझे काफ़ी लोगों के लिए कॉल आती हुई दिख रही है। मैं मैसेज की बात नहीं कर रही हूँ, कॉल की बात कर रही हूँ। अब वो कॉल कहीं पे भी आ सकती है, you know. सो कैसी लगी रीडिंग कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। रीडिंग अगर पसंद आई है लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना है। मिलते अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा।